इस बार summer camp क्या सभी classes के लिए होने वाला है या सिर्फ जैसे कि हमेशा सिक्स टू एट होता है उसी के बारे में आज का वीडियो है। तो देखो क्या कहा जा रहा है, जैसे आपको पता है कि आपके जो summer vacation है वो 11 मई से स्टार्ट हो जाती है, 10 मई तक आपको स्कूल आना होता है, 11 मई से लेकर 30 जून तक आपका क्या होता है, यहाँ पर हम ये कह रहे हैं कि summer vacation होता है, गर्मियों की छुट्टियाँ होती है। तो क्या इस बार classes की अगर हम बात करते हैं कि summer camp लगेगा, मिशन बुनियाद होगा, इसके बारे में काफ़ी सारे कमेंट मेरे पास में आए हैं। तो देखो क्या कहा जा रहा है, अभी ऐसा कोई एक्चुअल में ऐसा कोई सर्कुलर नहीं आया है जिसमें summer camp के बारे में बताया जाए या मिशन बुनियाद के बारे में बताया जाए। लेकिन अगर हम पिछले सालों से देखते आ रहे हैं तो हमेशा क्या हो जाता है, 11 तारीख से लेके 17-18 जून तक, 15 जून तक क्या होता है, summer camp लगता है और साथ साथ में मिशन बुनियाद चलता है। तो अभी इसके रिगार्डिंग ऐसा कोई सर्कुलर नहीं आया और कौन कौन सी classes का होगा, तो यहाँ पर देखो अगर जो देखा जाता है दो बातें होती है, इनको आपको समझना होगा कि सबसे पहले थर्ड से लेकर एट्थ तक जिसमें क्या होता है summer camp लगता है, जिसमें अलग अलग एक्टिविटीज़ होती है, साथ साथ में मिशन बुनियाद चलता है। लेकिन जो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की classes है उनकी एक्स्ट्रा classes होती है। उनमें क्या होता है, एक्स्ट्रा classes में या तो वीक स्टूडेंट को remedial classes जिन्हें कहा जाता है, जिसमें वीक स्टूडेंट को बुलाकर पढ़ाया जाता है, या ऐसा हो सकता है कि सभी स्टूडेंट्स को बुलाया जाए। तो अभी इसके बारे में कुल क्लियरली हम नहीं कह पा रहे कि क्या है, लेकिन जैसे ही कोई अपडेट आएगी आप लोगों को बता दिया जाएगा। लेकिन हाँ हाँ ये कह सकते हैं कि 80% चांस है कि मिशन बुनियाद भी चलेगा और summer camp भी चलेगा, लेकिन अभी कंफर्मेशन के साथ में नहीं कह सकते। जैसे इसके रिगार्डिंग कोई सर्कुलर आएगा आप लोगों को इसके बारे में बता दिया जाएगा। इससे पहले मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस तरह की हर एक इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी मेरे चैनल पर। इसके अलावा कोई छुट्टी या कुछ भी होगा, कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। Thank you guys.